Hi Guys, होली आ चुकी है, आप सबको हमारी तरफ से Happy Holi. और Thandai के बिना होली हमारी अधूरी रहती है। तो चलो आज मैंने सोचा Thandai की recipe नहीं, Thandai Cake की recipe शेयर करती हूँ। क्या आप भी काफ़ी टाइम से perfect cake बनाने की कोशिश कर रहे हो और कभी नहीं बना? तो चलो आज इन Tips and Tricks से ये आप cake ट्राई करना, पक्का आपका ऐसा ही सॉफ्ट एंड perfect cake बनेगा। ये cake मेरे भी बहुत अटैम्प्ट्स के बाद मुझे ये recipe मिली है। मैंने बहुत रिसर्च करी cake को परफेक्ट कैसे बनाते हैं। ऐसी recipe मैं शेयर करूँगी आपके साथ, ना तो cake ऊपर से फटेगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा और ना ही कच्चा रहेगा। तो चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने का जो पहला स्टेप होता है, हमें cake बैटर से पहले हमें cake मोल्ड को तैयार करके रखना होता है। जब भी हमारा cake बैटर बने हम फटाफट cake मोल्ड में डाल के इसे बेक कर लें। और ये बेकिंग पेपर को प्रॉपर राउंड में नहीं कट कर पा रहे, बेकिंग पेपर को कॉर्न बनाकर मोल्ड के सेंटर में रखो और ऐसे कट कर लो, प्रॉपर राउंड में कट हो जाएगा। अभी हम cake मोल्ड में सारी तरफ लगा देंगे थोड़ा सा oil, घी, कुछ भी लगाना है वो लगा लो जिसकी स्मेल ना आती हो। और ये देखो हमने जो पेपर अभी काटा है बेकिंग पेपर, वो डाल देंगे, प्रॉपर राउंड शेप में कट हो गया था। Cake मोल्ड को अब हम रखेंगे साइड पे और हम अपना cake बैटर रेडी करना शुरू करते हैं। जो अगला स्टेप है, इसे cake बनाने के लिए दूध में Thandai powder डाल के रखेंगे 10 से 15 मिनट। दूध मैंने डाला है 1/4 कप और Thandai powder मैंने 3 Tbsp डाले हैं। इसे 10-15 मिनट के लिए अलग मैंने इसीलिए रखा है, एक तो फ्लेवर आ जाएगा Thandai का दूध में, और अगर दूध ठंडा है तो वो रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा। अगर आप Thandai Cake नहीं बना रहे तो दूध वाला स्टेप आप स्किप कर सकते हो। अगली इंपॉर्टेंट टिप, cake बनाने के लिए आधा कप दही plus 1/4 tbsp baking soda को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते ही आप नोटिस करोगे जो बैटर है ये फ्लफी होना शुरू हो गया है। इन दोनों में जब रिएक्शन होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होती है, जिससे हमारा cake बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफी बनता है। दही और Baking soda को 5 मिनट के लिए छोड़ के उसमें डालेंगे 1/4 cup of sugar and 1/4 cup of oil, जिसमें स्मेल ना आती हो उसे अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक शुगर अच्छे से डिजोल्व नहीं हो जाती। उसके बाद हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जिसमें मैंने डाला है 1 कप मैदा और 1 Tbsp Baking powder. इनको हम छान के डालेंगे। अगर आप छान के नहीं डालोगे तो cake में लम्स रह सकते हैं और इनको ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। अगर हम ज़्यादा मिक्स करेंगे तो cake परफेक्ट नहीं बनेगा। अभी मैंने ड्राई इंग्रेडिएंट्स और दही वाला जो बैटर था उनको मिक्स कर लिया। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ Thandai Milk, जो हमने सबसे पहले रेडी किया था, Thandai और दूध डाल रही हूँ। अगर आप चाहो तो इसमें नट्स डाल सकते हो या फिर ड्राई रोज़ पेटल्स डाल सकते हो, क्योंकि हम ये Thandai Cake बना रहे हैं। मैं इसके बीच में नहीं डालूँगी, मैं ऊपर डाल दूँगी थोड़े थोड़े। और आप चाहो तो इसमें केसर भी डाल सकते हो, उसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर भी आएगा। और मैंने दूध डाल दिया है। अगर आप Thandai दूध नहीं डालना चाहते तो वैसे अगर आप Thandai Cake नहीं बना रहे तो बस ये याद में रखना, Thandai नहीं डालनी और जो दूध हमने डालना है वो है रूम टेम्परेचर दूध डालना है।
अभी हमारा केक बैटर रेडी हो चुका है, हम इसे केक मोल्ड में डालेंगे। ये देखो इसका जो टेक्सचर है वो पूरा लिक्विड ही होना चाहिए, ऐसे फ्लोई टेक्सचर होना चाहिए इसका। और इसके ऊपर मैं थोड़े से, अगर केक का बैटर ऐसा नहीं होगा तो केक या तो ऊपर से टूट सकता है या फिर अच्छे से बेक नहीं होगा। तो अभी हम इसको थोड़ा सा टैप भी करेंगे एक दो बार। उसके ऊपर मैं नट्स डाल रही हूँ, थोड़ा सा मैंने केसर भी डाला है जो कि मैंने बाद में डाला था। जब तक केक बैटर रेडी होगा तब हमने दूसरी तरफ एक पैन में थोड़ा सा नमक डाल के उसको कवर करके रख देना है दस पंद्रह मिनट के लिए, ताकि वो प्री हीट हो जाए। उसमें हम डालेंगे एक, अगर आपके पास ऐसा स्टैंड नहीं है तो आप कटोरी भी डाल सकते हो। उसके ऊपर बहुत ही ध्यान से हमें डालना होगा क्योंकि पैन बहुत ज़्यादा गर्म है, हमें बहुत ही ध्यान से केक हमारा जो मिक्सचर केक मोल्ड है वो डालना होगा और उसे हम कवर करके रख देंगे उसके बाद देखो ये कितना परफेक्ट बने, ना तो ऊपर से टूटा है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट।
तीस से पैंतीस मिनट के लिए।
आप टूथपिक इसमें डाल के देख सकते हो कि ये पूरा परफेक्ट बना है, टूथपिक पे ऊपर कुछ भी नहीं लगा। केक को हम केक मोल्ड में ही रहने देंगे 10 मिनट के लिए, जब तक वो थोड़ा ठंडा नहीं हो जाता। 10 मिनट के बाद भी हम ऐसे नेट वाली ट्रे पे इसको निकाल देंगे। और देखिए मुझे इसे टैप करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, ऐसे ही निकल गया। और बेकिंग पेपर को हटाते ही देखो कितना सुंदर कलर आया, अमेजिंग। ये देखो कितना सॉफ्ट लग रहा है, देखने से इतना सॉफ्ट दिख रहा है। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी इसे कट करके, पूरा अंदर से भी स्पॉन्जी है। अगर आप ये केक बना रहे हो और अपनी फैमिली को खिलाने वाले हो तो एक बात याद रखना, अगर आप ये केक बनाते हो एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देना। उस जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है ना, इसके इसका टेस्ट और भी इन्हांस होकर आता है। तो मुझे तो ये बहुत बढ़िया लगा, मेरी फैमिली को भी बहुत काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तो बाय।